सभी को राधे राधे। उम्मीद करता हूँ सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और जैसा कि आपको पता है कि हम लोग की DDA का JSA CPT का क्लास चल रहा है, स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। ये उसका लेक्चर सेकंड है, ठीक है। और इसमें हम लोग देखेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, और आपको ये देखना है कि इस 25 क्वेश्चन में आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। इन 25 क्वेश्चंस में आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, और अगर जिनके 20 प्लस सही हो रहे हैं उनकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है, ठीक है। और 20 के नीचे जितने लोग हैं आपको थोड़ा सा मेहनत करने की ज़रूरत है, ठीक है। चलिए हम लोग टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे बढ़ेंगे। और पहला सवाल, internet initially started as, internet की शुरुआत डैश के रूप में की गई थी, मतलब कि क्यों यूज़ की गई थी, क्यों, सॉरी मतलब कैसे इसका शुरुआत किया गया, क्यों शुरुआत किया गया, ऐसे किस लिए किया गया बेसिकली, ठीक है। तो याद रखना इसका था अमेरिकी सुरक्षा बलों के network, network for the defence force of America, ये बात याद रखना है, इसलिए इसका शुरुआत किया गया था, network for the defence force of America. अच्छा पता है इंडिया में कब आया बताओ, इंडिया में कब आया इंटरनेट? इंडिया में आया इंटरनेट उन्नीस सौ पंचानवे में, याद रखना उन्नीस सौ पंचानवे में आया, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में इंडिया में इंटरनेट आया, ठीक है। आ जाओ आगे, आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे पूरा लिखा भी हुआ है डिटेलिंग में कि इंटरनेट का पूरा नाम इंटरनेशनल नेटवर्क है या आपस में एक दूसरे से जुड़े कंप्यूटर नेटवर्क की ग्लोबल संरचना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे अगर लिखा भी होगा, देखो इसे सूचना इसे सूचना राजपथ भी कहते हैं। विश्व में सर्वप्रथम 1969 में अमेरिकी रक्षा विभाग द्वारा अर्पानेट कंप्यूटर की नेटवर्क विकसित किया गया था, जबकि भारत में इसका प्रारंभ उन्नीस सौ पंचानवे में बीएसएनएल विदेश संचार निगम लिमिटेड द्वारा किया गया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, बताओ। Dash is a global system of interconnected governmental, academic, corporate, public and private computer network. Simple सा क्वेश्चन है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इंटरनेट, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। डिटेलिंग यहाँ लिखी हुई है, आप उसको आराम से पढ़ सकते हो, ठीक है, इसको मैं नहीं पढ़ रहा। चलिए, the first network that planted the seeds of internet, ऐसा पहला नेटवर्क बताओ जिससे भाई इंटरनेट की शुरुआत हुई। बेसिकली इंटरनेट का बीज बोने वाला पहला नेटवर्क क्या था? अभी हमने आपको ऊपर बताया था जिसने अमेरिका ने यूज़ किया अर्पानेट, ठीक है, वो इंटरनेट का पहला बीज बोने वाला नेटवर्क था अर्पानेट, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं।
Which country has largest internet user. अब देखो ये क्वेश्चन है भले 2016 का, लेकिन जो अभी करंट का स्टेटस है वो भी यही है, ठीक है। Which country has largest internet users, मान लो अगर 2020 का भी पूछा तो इसका आंसर चाइना ही होगा। अभी भी चाइना ही है, पहले भी चाइना ही था, और चाइना के बाद इंडिया आता है, चाइना के बाद इंडिया आता है, इंडिया के बाद यूएस आता है, ठीक है। उसमें भी क्रम यही था, अभी भी क्रम यही है, ठीक है। बस संख्या देखो बढ़ गई है थोड़ी सी, 2016 में 18 में इतनी थी, और लेकिन 2020 में थोड़ी सी संख्या बढ़ गई है, लेकिन क्रम अभी भी यही है, चीन, भारत, अमेरिका, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Internet Explorer, Internet Explorer is a, Internet Explorer क्या है? Internet Explorer is a web browser, है ना, क्या है? Web browser, A option. चलो बताओ, Which of the following option display the name of the web page in an Internet Explorer browser? कहाँ पे होता है भाई? ऑब्वियस बात है टाइटल बार में होता है ना, टाइटल बार में शो करता है। ये तो सिंपल सा क्वेश्चन था, कहाँ शो करता है भाई? टाइटल बार में शो करता है। अब ये बताओ, वी प्रेस, हम ऐसा क्या दबाएं, मतलब शॉर्टकट की, to open new tab in Google. हमको अगर गूगल में दो दो टैब खोलने होते हैं ना, जैसे हम पहले एक टैब खोलते हैं, फिर एक और टैब खोलते हैं, फिर एक और टैब खोलते हैं, तो यहाँ एक ऐड का ऑप्शन आता है। ये ऐड हम न करें, अगर हम कोई शॉर्टकट की दबाएंगे तो कौन सा की दबाएंगे, कौन सा दबाएंगे? कंट्रोल टी। कौन सा दबाएंगे याद रखना, कंट्रोल एन नहीं दबाएंगे, कंट्रोल टी दबाएंगे, ठीक है, इसको क्लियर रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। Which of the following is not a web browser, इसमें से कौन सा वेब ब्राउज़र नहीं है? Safari, Opera, Chrome, Bing. Bing, Bing web browser नहीं है, बिंग क्या है? सर्च इंजन है। बिंग क्या है? सर्च इंजन है, ठीक है, वेब ब्राउज़र नहीं है, सर्च इंजन है, ठीक है। चलो, Internet Explorer was launched in, Internet Explorer कब लॉन्च किया गया था? सही ऑप्शन मैंने आपको पहले ही बताया था अभी कुछ देर पहले, 1995 में। कब किया गया था भाई? 1995 में किया गया था, ठीक। चलो, Netscape Navigator is a, Netscape Navigator क्या है? Network layer protocol, presentation layer protocol, web browser या वेब सर्च इंजन। बताओ, मैं ध्यान से पूछना कि नेटस्केप नेविगेटर क्या है?
नेटस्केप नेविगेटर एक वेब ब्राउज़र है। क्या है? वेब ब्राउज़र है, ठीक है। चलो, जो पहला व्यावसायिक रूप से वेब, पहला सफल व्यावसायिक रूप से वेब ब्राउज़र था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Which of the following is not a web browser, इसमें से कौन सा वेब ब्राउज़र नहीं है? अभी देखो ये तो हमने पढ़ा कि ये है, ओपेरा होता है, नेट सर्फ भी होता है, क्या नहीं है? एक्सएमएल नहीं है, क्योंकि ये लैंग्वेज होता है, ये मार्कअप लैंग्वेज होती है। एक्सएमएल क्या होती है? लैंग्वेज होती है, मार्कअप लैंग्वेज। देखिए यहाँ लिख, लिखा भी होगा, एक्सएमएल एक सामान्य उपयोग की मार्कअप भाषा है, जबकि Netscape Navigator, Netsurf, Opera तीनों वेब ब्राउज़र हैं, ठीक है। चलो बताओ, what is the use of F eleven in Internet Explorer. जब हम इंटरनेट एक्सप्लोरर में एफ एलेवन प्रेस करते हैं तो उसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है टॉगल फुल स्क्रीन, पूर्ण स्क्रीन को चालू करने के लिए, ठीक है। पूरी स्क्रीन को चालू करने के लिए हम एफ एलेवन का यूज़ करते हैं, याद रखना। स्टार्ट करने के लिए एफ एलेवन का यूज़ हम करते हैं, ठीक है। जैसे स्क्रीन को छोटा और बड़ा करना होगा ना इंटरनेट एक्सप्लोरर में, तो हम एफ एलेवन का यूज़ करते हैं, ठीक। चलो आ जाओ। We press the bookmark in Google Chrome. जैसे हमने गूगल क्रोम खोला हुआ है, ठीक है, मान लो हमने कोई पेज ऐसा खोला, अब हमको किसी पेज को बुक मार्क करना है, बुक मार्क कर दी कि हम बाद में आए तो हमको सर्च ना करना पड़े, हम सीधे बुक मार्क में गए, वहाँ पे क्लिक किया और ये मेरा ओपन हो जाए। तो अगर मैं कोई पेज ओपन किया हूँ तो बुक मार्क के लिए मैं क्या शॉर्टकट दबा दूंगा, तो मैं दबा दूंगा कंट्रोल डी। क्या दबाऊंगा? कंट्रोल प्लस डी, वो मेरा हो जाएगा बुक मार्क के लिए। कंट्रोल बी मत दबाना, ये बोल्ड के लिए होता है, ठीक है, ये बोल्ड के लिए होता है, ये होता है कंट्रोल डी, ठीक। चलो, Raymond Samuel Tomlinson is a famous for developing which of following. ये जो है ये क्यों फेमस, इन्होंने क्या ऐसा डेवलप किया था भाई? इन्होंने ईमेल डेवलप किया था, था? ये ईमेल के लिए काफ़ी फेमस है, फेमस थे, ठीक है। चलो, हु इन्वेंटेड ईमेल, ईमेल को किसने इन्वेंट किया? ईमेल को किसने इन्वेंट किया? इसका सही ऑप्शन है V A Siva Ayyadurai, V A Siva Ayyadurai. ये एक इंडियन अमेरिकन है, मतलब ये अमेरिका में रहते थे और भारतीय मूल के थे, ये थे इंडियन मूल के। और जब इनकी फोर्टीन ईयर्स एज थी, ये उसी टाइम इस चीज़ को डेवलप कर दिए थे, है ना, इसी टाइम इन्होंने ईमेल को बना दिया था, ठीक है।
देखिए यहाँ लिखा हुआ है, ईमेल की खोज मूल रूप से अमेरिका में रहने वाले भारतीय शिवा अय्यादुरई ने किया था। उन्होंने यह आविष्कार किया था तब जब वे केवल चौदह साल के थे। शिवा का जन्म मुंबई में हुआ था, एक तमिल परिवार में। उन्नीस सौ बयासी में अमेरिका, अमेरिकी सरकार ने उन्हें ईमेल सिस्टम के जनक तौर पर मान्यता दी और ईमेल पर कॉपीराइट प्रदान किया। ठीक, चलो आगे बढ़ते भाई। Which of the following, which of the following is not a hardware component? Which of the following is not a hardware component? इसमें से कौन सा हार्डवेयर कंपोनेंट नहीं है? ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं, ऑब्वियस सी बात, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम ये हार्डवेयर थोड़ी होता है, है ना। Which of the following option does the C P U memory include? निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सी पी यू मेमोरी में शामिल है? Secondary memory, only scratch pad memory, scratch pad memory and cache memory, और या ओनली कैश मेमोरी। और इसका सही ऑप्शन क्या है? Scratch pad memory and cache memory. Detail इस पेज की आपको नीचे यहाँ देखो, यहाँ मिल जाएगा, ठीक है, आप यहाँ पे डिटेल के लिए पढ़ सकते हैं। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? Scratch pad and memory and cache memory, ठीक है। The first generation of computer was based on, भाई वो किस पे बेस्ड था? फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर किस, किस पे बेस्ड था? बहुत कॉमन सवाल है, वैक्यूम ट्यूब्स पे। किस पे बेस्ड था भाई? वैक्यूम ट्यूब्स, ट्यूब्स पे। देखो ये इन तीनों का आंसर है, ठीक है, जो भी हमने पढ़ा। चलो आगे बढ़ते हैं। The default screen on the monitor when no other application is running is called. जब हम कंप्यूटर पे जब हमारा ऑन रहता है लेकिन हम कुछ यूज़ नहीं कर रहे होते, है ना, तो हमारे स्क्रीन पर क्या शो कर रहा होता है? ऑब्वियस बात है, क्या शो कर रहा होता है? डेस्कटॉप शो कर रहा होता है, ठीक है। Which of the following is not a cause of system hang? निम्नलिखित में से कौन सा सिस्टम हैंग का कारण नहीं है? प्रिसाइंस ऑफ वायरस, वायरस का पूर्व ज्ञान, none of these, excess power supply या एग्जीक्यूशन ऑफ करप्टेड फाइल। तो भाई not as a cause of system, system hang बोला है तो ऑब्वियस बात है एक्सेस पावर सप्लाई से और वायरस से कोई लेना देना नहीं है, है ना, सॉरी हैंग से कोई लेना देना नहीं है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following protocols can only be used for sending emails? इसमें से कौन सा प्रोटोकॉल सिर्फ ईमेल को सेंड करने के लिए यूज़ किया जाता है? ये तो बहुत होता है एस एम टी पी। कौन सा किया जाता है भाई साहब? एस एम टी पी, ठीक है, याद रखिएगा ये S M T P. S M T P का फुल फॉर्म क्या होता है? Simple mail transfer protocol. S M T P का फुल फॉर्म होता है simple mail, mail transfer, transfer protocol, ठीक है। चलिए, The built in browser, the built in browser in Windows 10 is called. Windows 10 में निर्मित ब्राउज़र क्या कहा जाता है भाई साहब? ऑब्वियस सी बात है वो माइक्रोसॉफ्ट एज का होता है। माइक्रोसॉफ्ट एज आप यूज़ भी करते होंगे, आपको साफ साफ दिखता होगा, है ना, Microsoft Edge. Shortcut key to hide all tabs and go directly to the desktop. जैसे आपने भाई कई सारे टैब खोले हुए हैं, ठीक है, एक टैब, दो टैब, तीन टैब, चार टैब, पांच टैब। अब आपको सारे टैब को सीधे मिनिमाइज़ करना है, हाइड कर देना है। तो आपका शॉर्टकट की क्या होगा? Windows plus D. आप सीधे विंडोज़ प्लस डी दबा दोगे, आपके सारे शॉर्टकट हो जाएंगे, सॉरी आपके सारे जो टैब ओपन है सब मिनिमाइज हो जाएंगे, हाइड हो जाएंगे, ठीक है। चलो ये उन तीनों क्वेश्चन का क्या था डिटेल आप यहाँ से देख सकते हैं। Linux is a popular web browser, sorry web server set of programs LAMP where, where A stands for. A का मतलब क्या होता है? ए का मतलब होता है अपाचे, ऑप्शन ए अपाचे, ठीक है, ऑप्शन ए, ए का मतलब अपाचे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे है, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं इसको, ठीक है। लिनक्स लैम्प प्रोग्राम का एक विख्यात वेब सर्वर सेट है जहां ए का तात्पर्य अपाचे से है। अपाचे एक स्वतंत्र रूप से उपलब्ध वेब सर्वर है जिसे आप ओपन सोर्स लाइसेंस के तहत वितरित किया जाता है, ठीक। चलो, what is the shortcut key, what is the shortcut key for go to. अगर हमको सीधे किसी वर्ड पे जाना हो तो मैं जैसे मान लीजिए कोई पेज खुला है, है ना, कोई डॉक्यूमेंट है, ऐसे यहाँ खूब ढेर सारे लिखा हुआ है, ठीक है। अब मुझको कोई वर्ड ढूंढना है, अब मैं वो वर्ड मुझे पता है लेकिन मुझे अब ढूंढना है कहाँ पे लिखा है, तो मैं सीधे दबाऊंगा कंट्रोल जी। अब जब मैं कंट्रोल जी दबाऊंगा तो मुझे एक यहाँ लिखने के लिए आ जाएगा, तो मैं वहाँ पे ऐसा कुछ लिख लूँगा, ठीक है, वो, वो, वो चीज़, और मैं डायरेक्ट उस पेज पे या उस वर्ड पे चला जाऊँगा, ठीक है। तो ऑप्शन क्या होगा सर, शॉर्ट, shortcut key control plus G, ठीक, कंट्रोल प्लस जी, ठीक है। चलिए ये हमारे सारे क्वेश्चन आज के हो गए। अब देखेंगे हम लोग अगले क्लास में। उम्मीद करता हूँ आपको क्लास अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और एक चीज़ बता दूँ, पीडीएफ आपको इसका टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा टेलीग्राम ग्रुप में, और भी कंटेंट टेलीग्राम ग्रुप पे ही प्रोवाइड होंगे, JSA CPT के लिए भी और पटवारी के मेंस के लिए भी, ठीक है। जो क्लासेस तो चलेंगी चलेंगी, लेकिन कुछ अलग से नोट्स भी होंगे, वो सिर्फ टेलीग्राम पे ही सेंड होंगे, और इसलिए जेएसए और पटवारी की एक अलग-अलग टेलीग्राम ग्रुप भी बनाई गई है मेंस वाले बच्चों की, इनकी भी मेंस की बच्चों की और इनकी भी मेंस की बच्चों की, इनकी एक अलग से दो ग्रुप बनाया गया है, इनका अलग से, इनका अलग से, ठीक है। तो उसको आप ज़रूर से ऐड हो जाइए उसमें, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में। सभी को राधे राधे, जय हिंद।